हेलो दोस्तों, आज हम घूमने चलेंगे matheran. क्या आपको ट्रैकिंग, हाइकिंग पसंद है? क्या आप एक नेचर लवर हो? तो आपके लिए matheran बेस्ट प्लेस है। अगर आपने प्लान नहीं बनाया है matheran जाने का, क्या अगर आप सोच रहे हो matheran जाने का, तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, इसमें आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि आप matheran कैसे पहुंच सकते हैं। अगर आप बाय ट्रेन जाना चाहते हैं तो बाय ट्रेन आपको नेरल जंक्शन उतरना होगा। आप अपने नियर बाय रेलवे स्टेशन से डायरेक्टली नेरल जंक्शन तक आ सकते हैं। वहां से आपको बस या तो टैक्सी का ऑप्शन मिल जाएगा, वो डायरेक्टली आपको matheran छोड़ देंगे। अगर आप मुंबई से जाना चाहते हैं तो मुंबई से आपको लोकल ट्रेन का भी ऑप्शन मिलेगा। लोकल ट्रेन भी आपको डायरेक्टली नेरल जंक्शन तक छोड़ देगी, वहाँ से आप डायरेक्टली matheran जा सकते हैं। अगर आप बाय रोड जाना चाहते हैं तो बाय रोड आपको मुंबई से 83 किलोमीटर पड़ेगा। अगर आप पुणे से जाना चाहते हैं तो पुणे से आपको 122 किलोमीटर पड़ेगा। अगर आप लोनावला घूमते हुए जाना चाहते हैं तो लोनावला से आपको 54 किलोमीटर पड़ेगा। अगर आप बाय फ्लाइट जाना चाहते हैं तो बाय फ्लाइट आपको नियर एयरपोर्ट जो पड़ेगा वो मुंबई और पुणे पड़ेगा। आपके लिए जो दोनों में से कंफर्टेबल होगा वहाँ पर उतर के आप डायरेक्टली matheran जा सकते हैं। अब हम जानते हैं कि आपको matheran कब जाना चाहिए। अगर आप ट्रिप का प्लान करते हैं तो आप अक्टूबर टू मई के बीच में प्लान कीजिएगा, यह सही समय है matheran जाने के लिए। आगे हम जानते हैं कि आप matheran में कहाँ रुक सकते हैं। matheran में रुकने के लिए आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे। वहाँ पर आप होटल रूम भी बुक कर सकते हैं एंड वहाँ पर आपको विला का भी ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप होटल रूम बुक करते हैं तो उसका जो चार्ज होता है 500 टू 1200 के बीच में होता है। आगे हम जानते हैं कि आपको matheran में खाने की क्या सुविधा मिलेगी। वहाँ पर आपको बहुत सारे रेस्टोरेंट्स मिल जाएगा जहाँ पर आप वेज और नॉन वेज दोनों खा सकते हैं। अब हम जानते हैं कि आप matheran में कहाँ-कहाँ घूम सकते हैं। तो सबसे पहले मैं जिस जगह के बारे में बात करने वाली हूँ वो है लुइसा पॉइंट। यह एक पॉपुलर प्लेस है। यहाँ पर बहुत सारे ब्यूटीफुल व्यूज़ है। यहाँ पर बहुत सारे टूरिस्ट दूर दूर से देखने के लिए आते हैं। तो अगर आप कभी matheran विजिट करते हैं तो लुइसा पॉइंट पर विजिट करना ना भूलिएगा। नेक्स्ट जिस प्लेस के बारे में मैं बात करने वाली हूँ वो है monkey point. Monkey point matheran का एक फेमस प्लेस है। यहाँ पर बहुत सारे सुंदर व्यूज हैं एंड साथ में आपको मंकीज भी बहुत सारे देखने मिल जाएंगे। नेक्स्ट जिस प्लेस के बारे में मैं बात करने वाली हूँ वो है पनोरमा पॉइंट। पनोरमा पॉइंट बहुत अमेजिंग पॉइंट है। यहाँ पर आपको 360 डिग्री व्यूज देखने मिल जाएगा। अगर आप एक नेचर लवर हो तो यहाँ पर आपको विजिट ज़रूर करना चाहिए एंड यहाँ पर आपको एक बार एक्सप्लोर ज़रूर करना चाहिए।
आगे मैं जिस जगह के बारे में बात करने वाली हूँ वो है वन थ्री हिल पॉइंट। क्या आपको ट्रैकिंग करना पसंद है? तो यहाँ पर आपको ज़रूर विजिट करना चाहिए। आप अपने फैमिली के साथ में, फ्रेंड्स के साथ में यहाँ पर ट्रैकिंग कर सकते हैं एंड ट्रैकिंग एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर विजिट कीजिए एंड ट्रैकिंग करके आइए। आगे हम जिस जगह के बारे में बात करने वाले हैं वो है इको पॉइंट। इको पॉइंट एक बहुत फेमस टूरिस्ट प्लेस है। यहाँ पर आप जब जाते हैं तो यहाँ पर आप अपनी वॉइस को इको करके सुन सकते हैं। यह चीज़ देखने के लिए, सुनने के लिए बहुत लोग यहाँ पर विजिट करते हैं, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा फेमस भी है। तो अगर आप कभी विजिट करते हैं matheran तो यहाँ पर विजिट करना ना भूलिएगा। आगे हम जिस जगह के बारे में बात करने वाले हैं वो है Neral Matheran toy train. Neral Matheran toy train Neral से लेकर matheran तक जाती है। यह पूरे पहाड़ियों के बीच से जाती है। यहाँ पर जाते जाते आपको बहुत सारे सुंदर दृश्य देखने के लिए मिलेंगे। आप जाते जाते यहाँ पर फ़ोटो शूट्स भी कर सकते हैं। आपको यहाँ पर बहुत ब्यूटीफुल व्यूज़ देखने मिल जाएगा। तो अगर आप कभी matheran जाते हैं तो टॉय ट्रेन में जाना ना भूलिएगा। नेक्स्ट जिस प्लेस के बारे में मैं बात करने वाली हूँ, मोरब डैम। मोरब डैम बहुत सुंदर डैम है। यह डैम बहुत फेमस डैम है। यहाँ पर बहुत सारे लोग विजिट करते हैं ये डैम को देखने के लिए। यह डैम बहुत बड़ा है एंड बहुत ज़्यादा सुंदर है। आगे हम जिस जगह के बारे में बात करने वाले हैं वो है प्रबल फोर्ट। यह फोर्ट बहुत पुराना फोर्ट है। इस फोर्ट को आपको पूरा एक्सप्लोर करना चाहिए। इसके शिखर पर आपको एक गणेश जी का मंदिर भी मिलेगा एंड पूरा एक्सप्लोर करके ज़रूर आइएगा। आगे हम जिस जगह के बारे में बात करने वाले हैं वो है matheran मार्केट। matheran मार्केट बहुत ही फेमस मार्केट है। यहाँ पर आपको शॉपिंग करने के लिए बहुत कुछ मिल जाएगा। आप अपने फैमिली के लिए, फ्रेंड्स के लिए यहाँ से शॉपिंग करके लेकर जा सकते हैं। वहाँ पर आपको बहुत सारे स्ट्रीट फूड भी मिल जाएंगे, तो वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो अगर आप शॉपिंग करना पसंद करते हैं तो matheran मार्केट जाना ना भूलिएगा। अब हम जानते हैं कि पर पर्सन का कितना खर्चा होता है matheran जाने के लिए। पर पर्सन का जो खर्चा होता है वो सिक्स थाउजेंड टू एट थाउजेंड तक होता है। तो गाइज़ ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स में बताइएगा। ऐसे ही हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अगर आप इंस्टा पर हैं तो इंस्टा का मैंने लिंक नीचे दे दिया है, आप हमारे इंस्टा पेज को भी फॉलो करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एंड खुश रहिए, हैप्पी रहिए।